Consider this gate 1997 question In the following grammar Grammar आपको ये given है Which of the following is true और जो options हैं वो operators की associativity के बारे में कुछ है ओके तो हम क्या करेंगे हमको ये concept पता है कि अगर कोई ये grammar given हो तो उस grammar से हम operators की associativity या हम precedence बता सकते हैं अगर मैं कहूँ इन options में जाने से पहले मैं ये precedence और associativity दोनों compute करके रख लेता हूँ and then we'll match तो अगर मैं बात करूँ precedence की operators की तो यहाँ पर देखिए ये एक्स एक्स जोर वाई मैं इसको जोर बोल दे रहा हूँ जोर एक्स और और एक्स नौर और यहाँ पर ये वैसे वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं उससे मेरा कोई वो नहीं बोलने के लिए operators का नाम ऐसा बोल दे रहा हूँ तो मैंने का ये जिस जोर है और ये एक्स नौर है जो तो अगर देखे एक्स से ये जोर पर हम जा रहे हैं स्टार्ट सिंबल एक्स का है स्टार्ट सिंबल है ग्रामर का तो ये operator क्या है इसके नजदीक है और y से derive हो रहा है ये एक्स नौर means एक level cross हो चुका है अगर tree के form में बात करें अगर ऐसी कोई भी string जो इस ग्रामर से generate होती है और अगर वो string में ये दोनों operator हैं आप उसका tree बनाओ तो क्या होगा ये जो X-Nor है ये tree में नीचे के level पे रहेगा और जो ये X-Or है ये tree में ऊपर के level पे रहेगा और tree में हमने कहा है कि जो नीचे रहता है वो पहले compute होता है क्यों? क्योंकि उसकी precedence कहलो ये associativity उससे define होती है ओके मितलब अगर precedence के trim में बात करें तो उसकी precedence ज्यादा है पहला concept, दूसरा concept अगर grammar से direct देखना है तो start symbol के जो operator जितना नजदीक होगा उसकी precedence उतनी कम, जो जितना दूर उसकी precedence उतनी ज्यादा, and therefore यहाँ से मैं directly क्या बोल सकता हूँ कि इस तरह से इनकी precedence है ओके, x nor की precedence ज्यादा है x और से, x और से ओके, अब बात करते हैं associativity की x इस production को means, check करते हैं x derives x, x और y means, अगर इसको मैं देखूं production को, तो यह production क्या है, left recursive production है, चुकि यह production left recursive है, तो यहाँ से यह operator क्या मिलेगा मुझे, यह operator मिलेगा मुझे, left to right means left associativity similarly, अगर मुझे इसकी associativity की बात करनी है तो मुझे, यह production check करना पड़ेगा, यह production कैसा है, right recursive production है, ओके तो right recursive grammar यह production, grammar तो नहीं कहेंगे क्यों grammar तो overall में कहें है तो इस production में right recursive production होने की बजाए से, यह operator क्या है, यह operator right to left associative है, यह कहें हो right associative, now means read the options and तिकदा answer, which of the following is true, plus is left associative, while x nor is right associative तो देख लेते हैं, x nor is right and x or is left, yes, the first one is correct, okay and that's done.